भगवान को भी कार्तिक नायरा का अलग होना नहीं है मन्जूर, नायरा की मांग में भरा कार्तिक के नाम का सिंदूर, किस्मत का ये अजब खेल है, जो जुदा होना चाहते हैं, उनका करवा रही मेल है भई ये तो हम जानते ही हैं कि सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में, इन दिनों कार्तिक और नायरा का डिवोस ड्रामा चल रहा है, वहीं भगवान ने सुना दिया है अपना फैसला, नायरा की सूनी मांग में एक बार फिर भर गया है कार्तिक के नाम का सिंदूर, वो भी राधे क्रिष्णा के सामने, भई ये नजारा देख कर तो यही लग रहा है कि भगवान भी नहीं चाहते कि दो प्यार करने वाले जुदा हो जाएं, क्यों नायरा सही कहा ना हमने जी हाँ, भगवान शायद नहीं चाहते कि हम दोनों के रास्तिय अलग हो, क्योंकि सबसे अलग होने के बाद भी नायरा इतना दूर चली गई थी, मुंबई और कार्तिक भी उसी शहर में आ गया, नायरा कार्तिक भगवान फिर से एक अंजान शहर में मिलाया, तो सब दो इ इसके भीचे में बहुत बड़ी सोरी, पर नायरा उदय पूर आगarent वो नहीं पता था कि नायरा उदय पूर में है, उदिक को नहीं पता था कि नायरा उद्गारा की मांग घल्टी से भर जाती है, शायLY भगवान भी छाहतें है वैसे कार्टिक आप से हम ये जानना चाहेंगे कि एक वक्त पर एक ही जगा आप दोनों पहुंचे कैसे? कार्टिक नायरा को यहां उद्यपूर में देखकर आपको काफी हैरानी भी हुई ऐसा क्यूं? मुंबई का मनाथी कॉल टून उने सुनाय लिया था वो शॉक कि शाय तो बॉंबई में पर उने शौर नहीं था नायरा देख चुकिये कार्टिक को पहले जॉगिंग करते हुए तो नायरा को पता है के तो उसे पर कार्टिक ने नहीं देखा अब भी तर इस पॉइंट पर का कार्टिक और नायरा आप दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया है और आपके इस फैसले से आपके फैन्स काफी दुखी हैं घर में जल्द ही शादी का महोल चाने वाला है कार्टिक की छोटी बहन और नायरा के छोटे भाई की रिष्टे की बात चल रही है ऐसे में हमें उमीद है कि दो परिवारों को करीब लाने की कोशिश में कार्टिक और नायरा की दूरियां भी मिठी जाएंगी मुंबई से पुझातिवारी की रिपोर्ट E24